आज मैं सभी बच्चों के फेवरेट फेवरेट नहीं ऑल टाइम फेवरेट पिज़्ज़ा की रेसिपी शेयर करूँगी, लेकिन मिनी पिज़्ज़ा की रेसिपी बताऊँगी, वो भी without oven and without yeast. ये छोटू सा पिज़्ज़ा ना इतना टेस्टी बनेगा कि ये बेकरी के बड़े-बड़े पिज़्ज़ा को फेल कर देता है, बहुत ही हेल्दी तैयार होता है। तो अगर आप मेरे चैनल Rashmi's Food Corner में पहली बार विजिट कर रहे हैं तो चैनल को लाइक ज़रूर कर दीजिएगा, साथ में अगर आपको मेरी रेसिपीज़ पसंद आ रही हैं तो चैनल को सब्सक्राइब भी ज़रूर से कर लीजिएगा। तो अंत तक जुड़े रहिएगा। चलिए बनाते हैं। तो सबसे पहले हम सामग्री इकट्ठी करेंगे। यहाँ पर ये दो कप मैदा लिया है मैंने, इसको मैंने पहले ही छान लिया था। अब इसमें डालेंगे एक चौथाई चम्मच बेकिंग सोडा, आधा चम्मच बेकिंग पाउडर, साथ ही साथ में half teaspoon salt and half teaspoon sugar. तो शुगर की क्वांटिटी आप चाहें तो थोड़ी सी और ज़्यादा भी कर सकते हैं, पर मैंने हाफ टी स्पून ही रखा है। आप चाहे तो नमक से डबल कर सकते हैं, यानी कि एक टीस्पून कर सकते हैं। सभी चीज़ों को ड्राई मिक्स करेंगे अच्छे तरीके से। अब यहाँ पर डालेंगे एक चौथाई कप दही। तो दही डालने से क्या होता है, ये जो डो बनता है वो बहुत ही फ्लफी, जालीदार बनता है और पिज़्ज़ा बेस बहुत ही बढ़िया सॉफ्ट बनकर तैयार होता है। अब मैंने यहाँ पर दूध लिया है, नॉर्मल टेम्परेचर का दूध लेना है और दही भी नॉर्मल टेम्परेचर का ही लेना है। और थोड़ा-थोड़ा हम दूध मिलाते जाएँगे तो लगभग लगभग ना मेरे को आधा कप से थोड़ा सा ज़्यादा दूध लगा था, दो चम्मच लगभग ज़्यादा दूध लगा था। तो धीरे-धीरे करके थोड़ा-थोड़ा दूध मैं इसमें ऐड करती चली गई हूँ। तो एक चौथाई कप दही और आधा कप से दो चम्मच ज़्यादा दूध हमको लगेगा इसको पूरे तरीके से मारने के लिए या गूंथने के लिए। तो स्पैचुला से मुझे दिक्कत हो रही थी तो मैंने स्पैचुला को एक साइड में हटाया और हाथों से ही अच्छे तरीके से नीट करेंगे। अब ये थोड़ा सा चिपकता है, इसलिए मैंने यहाँ पर लगभग तीन टेबलस्पून ऑयल लिया है और अभी दो टेबलस्पून इसमें डाल दिया है, एक टेबलस्पून बचा लिया है बाद के लिए। और ऑयल डालने से थोड़ा सा चिपकना बंद हो जाएगा, लेकिन चिपकेगा अभी स्टार्टिंग में तो, और काफ़ी स्टिकी सा रहेगा क्योंकि हमको इसको ना बिल्कुल नरम सा आटा तैयार करना है। तो अच्छे तरीके से दूध डालना है, बिल्कुल इसी तरीके से चिपकना चाहिए हाथ में भी और जिस बर्तन में आप गूँथ रहे हैं उस बर्तन में भी बहुत चिपकेगा ये। तो समझ लीजिए रोटी के आटे से भी नरम आटा हमको गूँथ कर तैयार करना है। और अब इसकी हम तेल मालिश करेंगे क्योंकि इसमें हमको ना ग्लूटेन डेवलप करना है। तो ये देखिए अभी तो ये बहुत ज़्यादा चिपक रहा है और टूट भी, टूटेगा भी। और जैसे जैसे इसको हम मारते चले जाएँगे तो ये एक साथ बंधना स्टार्ट हो जाएगा और ये जो चिपक रहा है हाथ में या थाली में वो चिपकना बंद हो जाएगा। तो लेकिन इसमें चार से पाँच मिनट लगते हैं। तो लगातार मैं इसकी मालिश करती गई हूँ, मसाज करते करते ये देखिए बिल्कुल चिकना हो चुका है, ना हाथ में चिपक रहा है ना ही थाली में चिपक रहा है। अब इसको पीछे तरफ सभी पूरे आटे को ले जाकर टक कर देंगे और रेस्ट के लिए छोड़ देंगे लगभग पंद्रह से बीस मिनट या आधा घंटा। तो वैसे तो देखिए इसमें सोडा पड़ा है, बेकिंग पाउडर पड़ा है, तो अगर इसको नहीं भी रेस्ट कराएँगे तो भी दिक्कत नहीं है। ईस्ट वाले आटे को रेस्ट कराना पड़ता है।
और आधे घंटे के बाद लगभग मैंने इसको फिर से दोबारा से नीड किया हल्का सा और इसके हम डो बॉल्स कट कर लेंगे। तो आधा पोर्शन मैंने अलग कर देना है और आधे पोर्शन की हम डो बॉल्स कट कर लेंगे। तो ये mini pizza है तो हमको छोटे छोटे डो बॉल्स कट करनी है। आप देख पा रहे हैं कि बहुत ही सॉफ्ट है और इसमें बढ़िया सा ग्लूटन डेवलप हो गया है, खिंचाव आ गया है, तो जिससे कि ये बहुत ही बढ़िया जालीदार पिज़्ज़ा बेस बनकर तैयार होगा। और सारे डो बॉल्स को इस तरीके से पीछे करते हुए टक कर लेंगे और गोल गोल इसकी बॉल्स बना लेंगे। ये देखिए इस तरीके से बंस बनाए जाते हैं। और अब एक रोलिंग बोर्ड या चकले के ऊपर थोड़ा सा मैदा छिड़केंगे और एक डो बॉल लेंगे और इसको छोटा सा हम बेल लेंगे। समझ लीजिए जैसे पूरी बेलते हैं ना, उस तरीके का हम बेल लेंगे और मोटा मोटा ही बेलना है, इसको पतला नहीं करना है क्योंकि जो पिज़्ज़ा बेस होता है वो मोटा ही होता है, थिक होता है। तो ये देखिए पूरी के आकार का मैंने इसको बेल लिया है और थिकनेस मैं आपको दिखाती हूँ साइड से। ये देखिए अच्छा खासा मोटा है, इतनी थिकनेस होनी चाहिए। और इसको अब हम क्या करेंगे, फॉर्क की सहायता से प्रिक कर लेंगे जिससे कि ये पूरी की तरह फूले नहीं, मतलब ये गुब्बारे जैसे ना फूल जाए जब हम इसको बेक करेंगे। तो इस तरीके से प्रिक कर लेंगे। ये देखिए तो ये एक हमारा बेस बनकर तैयार हो चुका है। इसी तरीके से दूसरा भी बेल लेंगे। यहाँ पर ये दूसरा भी मैंने बेल लिया है और इस तरीके से मैंने चार एक साथ बना लिए हैं पिज़्ज़ा बेस, सभी को प्रिक कर लिया है। और इतने बीच में मैंने एक तवा गर्म होने के लिए गैस के ऊपर रख दिया था मीडियम फ्लेम पर। अब यहाँ पर एक चीज़ ध्यान रखिएगा, ऊपर जो जहाँ से हमने प्रिक किया था उसको नीचे पलटते हुए डाल देंगे, मतलब उस तरफ से हमको सेकना है। ये देखिए सबको पलट के डाल देंगे, यानी कि जो प्रिक वाला हिस्सा था उसको हम तवे की तरफ नीचे कर देंगे। थोड़ा सा सिकने देंगे, हार्डली कुछ सेकंड्स लगते हैं, चालीस पचास सेकंड लगेंगे। और ये हल्का सा सिक चुका, ऊपर से ही आप देख पा रहे हैं। बस इसको अब हम पलट लेंगे और पलट के सीधा प्लेट में निकाल लेंगे। दूसरी तरफ से हमको नहीं सेकना है, एक तरफ से हल्के से ब्राउन स्पॉट आ गए हैं, इतना ही सेकना है, दूसरी तरफ से हमको अभी कच्चा ही रखना है। तो यहाँ पर ये देखिए पिज़्ज़ा बेस चारों एक साथ सिक चुके हैं, ये देखिए। और इनको हम थोड़ा सा ठंडा कर लेंगे पहले, तो इसको इस तरीके से फैला के रख लेंगे। प्लेट पे से हटा दिया मैंने क्योंकि कई बार क्या होता है गर्म होते हैं ना तो नीचे से पसीजने लगते हैं, इसलिए प्लेट पे से वो हटा के मैंने इसको वुडन बोर्ड के ऊपर रख दिया है। तो ये देखिए एक तरफ से सिके हुए हैं, दूसरी तरफ से कच्चे हैं। अब जब थोड़े से ठंडे हो गए तब ऊपर से मैंने सबके ऊपर पिज़्ज़ा सॉस स्प्रेड कर दिया है। ये किसी भी ब्रांड का आप ले सकते हैं, बहुत आसानी से मिल जाता है मार्केट में, और या तो फिर घर पे भी बनाया जा सकता है, वो भी बहुत आसान रेसिपी है। तो सारे बेस के ऊपर मैंने पिज़्ज़ा सॉस स्प्रेड कर दिया है। अब मोज़रेला चीज़ लिया है, तो ग्रेटेड मोज़रेला चीज़ बहुत आसानी से मार्केट में मिल जाता है, तो वो भी सारे बेस के ऊपर हम स्प्रेड कर देंगे। ये देखिए, और साथ ही साथ में जो पिज़्ज़ा चीज़ का जो क्यूब आता है उसको भी मैंने ग्रेट कर लिया, ये बहुत बढ़िया मेल्ट हो जाता है। तो देखिए आप अपने घर के राजा हैं, आप जितना ज़्यादा चीज़ें डालना चाहते हैं, जितना हेल्दी इसको बनाना चाहते हैं, बच्चों को जो पसंद है वो इसमें आप भर भर के डाल सकते हैं। तो ये मैंने ढेर सारा डाल दिया है। अब ढेर सारी वेजीज ले ली हैं, जैसे कि onion, capsicum, green and रेड येलो मेरे पास में नहीं था, टोमेटो ले लिया है और स्वीट कॉर्न, जैलेपिनो, ऑलिव्स, जो कुछ भी आपके पास में है वो डाल सकते हैं। इसमें कोई ऐसे हार्ड एंड फास्ट रूल नहीं है कि यही होना चाहिए तो ही पिज़्ज़ा बनेगा। जो आपके पास में है वो चीज़ें डाल दीजिए। और ये देखिए इस तरीके से इसमें सभी चीज़ों को हम लगाते चले जाएंगे, अरेंज करते चले जाएंगे। और मैं स्वीट कॉर्न भूल गई थी तो अब लास्ट में मैं सभी के ऊपर स्वीट कॉर्न्स भी डाल दे रही हूँ। अब सारी चीज़ों को असेंबल करने के बाद एंड में पिज़्ज़ा सीजनिंग जो आती है मार्केट में उसको स्प्रिंकल कर देंगे, साथ में रेड चिली फ्लेक्स को भी स्प्रिंकल कर देंगे, इसका बहुत अच्छा टेस्ट आता है। अब यहाँ पर कोई अवन का इस्तेमाल हम नहीं कर रहे हैं, तवे पे ही इसको बनाने वाले हैं। तो तवे को मीडियम फ्लेम पर मैंने प्रीहीट कर लिया है और केयरफुली सारे पिज़्ज़ा बेस को हम इसके ऊपर रख देंगे। थोड़ा-थोड़ा सा गैप देते जाएंगे जिससे कि आपस में जुड़े नहीं, क्योंकि ढेर सारा मैंने यहाँ पर चीज़ का इस्तेमाल किया है, ये ज़रूर से मेल्ट होगा और मेल्ट होके इधर-उधर जा भी सकता है। अब यहाँ पर एक बड़ा सा ढक्कन लगाएंगे, तो मेरे पास में इतने बड़े तवे के लिए कोई ढक्कन नहीं था, तो मेरे पास में ना एक अम, क्या कहते हैं टंकी जैसी थी, उसका ढक्कन मैंने इसमें लगा दिया है। आप इस पैन का भी इस्तेमाल कर सकते हैं, लेकिन पैन में ना दो पिज़्ज़ा से ज़्यादा नहीं बनेंगे, इसलिए मैंने बड़े तवे का इस्तेमाल किया था। आप कोई बड़ा सा परात भी इसके ऊपर ढक सकते हैं। और धीमी आंच पे मैंने देखिए बहुत बढ़िया इसको बेक कर लिया है। चीज़ कितना शानदार मेल्ट हुआ है, बहुत शानदार पिज़्ज़ा बनकर तैयार होते हैं दोस्तों। बाहर के डोमिनोज़ के, पिज़्ज़ा हट के सारे पिज़्ज़ा फेल हैं। घर पे आप बहुत हेल्दी तैयार कर सकते हैं, बच्चों को बहुत पसंद आएंगे। तो उम्मीद करती हूँ आज की रेसिपी आपको पसंद आएगी। अगर पसंद आए तो लाइक ज़रूर करिएगा। तो फिर मिलते हैं मेरी एक अगली और नई रेसिपी के साथ। तब तक के लिए take care and bye bye.